सीतापुर में आदर्श तहसील महोली का मुख्यमंत्री योगी आदित्यनाथ ने लोकार्पण कर दिया। अब पांच साल से लोकार्पण की राह देख रहे सीतापुर के ट्रामा सेंटर पर कब नजरें इनायत होंगी? आदर्श तहसील महोली और ट्रामा सेंटर का भवन अखिलेश सरकार में बनकर तैयार हो गया था। देखिए आई इंडिया की खास रिपोर्ट में अखिलेश के काम को योगी कब देंगे अंजाम।
लंबे इंतजार के बाद योगी सरकार ने सीतापुर के महोली की आदर्श तहसील की तो सौगात दे दी, लेकिन अब सवाल ये है कि सीतापुर के बाशिंदों को ट्रॉमा सेंटर का तोहफा कब मिलेगा। पिछले चार बरस से सीतापुर के जमैतपुर में ट्रॉमा सेंटर का नया भवन बनकर तैयार खड़ा है, मगर अभी तक यहाँ का ट्रॉमा सेंटर ना तो अत्याधुनिक मशीनों से लैस हो पाया है और ना ही चिकित्सक मेडिकल स्टाफ के पद ही सृजित हो पाए हैं। हालांकि समय समय ये मुद्दा सुर्खियां जरूर बना और अफसर से लेकर माननीय तक आश्वासन भी देते रहे, मगर ट्रॉमा सेंटर चालू नहीं हो सका। ऐसे में जिले के गंभीर रोगियों को तत्काल बेहतर इलाज मिलने का सपना हकीकत नहीं बन सका। वर्ष 2020 भी बीतने को है, ट्रॉमा सेंटर बने पाँच साल होने को। क्या वर्ष 2021 में सीतापुर वासियों को ट्रॉमा सेंटर की सौगात मिल पाएगी? सीतापुर में गंभीर रोगियों को फौरी तौर पर इलाज की सुविधा नहीं है। इसके अभाव में रोजाना 15 से 20 गंभीर मरीज लखनऊ रेफर होते हैं। कई बार मरीजों की जान भी चली जाती है। सीतापुर से होकर प्रदेश से देश की राजधानी को जोड़ने वाला 100 किलोमीटर से भी ज्यादा दूरी का एन एच ट्वेंटी फोर भी गुजरा है, जिस पर अक्सर दुर्घटनाएं होती रहती हैं और हेड इंजरी होने पर उन्हें करीब 90 किलोमीटर दूर लखनऊ ट्रॉमा सेंटर ले जाने के अलावा कोई दूसरा रास्ता नहीं बचता है। आकस्मिक चिकित्सा स्वास्थ्य सुविधा उपलब्ध कराने के लिए शहर के सटे खैराबाद इलाके के जमैयतपुर में तत्कालीन अखिलेश सरकार में दो करोड़ बत्तीस लाख की लागत से ट्रॉमा सेंटर के लोकार्पण की रस्म भी 19 सितंबर 2016 को निभा दी गई थी। चार बरस से ये भवन तैयार खड़ा है। लोगों में उम्मीदें उस वक्त बढ़ गई थीं जब ट्रॉमा सेंटर को चालू करने के लिए पद सृजित करने की कवायद शुरू हुई थी, लेकिन ये कार्रवाई कागजों में ही सिमट कर रह गई। हर साल ट्रॉमा सेंटर शुरू होने की उम्मीद जगती है, लेकिन ये शुरू नहीं हो पा रहा है, जबकि शुरुआती दौर में इस सेंटर के जरिए सीतापुर, लखीमपुर व हरदोई के बाशिंदों को सुविधाएं देने का लक्ष्य रखा गया था, क्योंकि गंभीर मरीज सीधे लखनऊ रेफर किए जाते हैं।
अगर यह सेंटर चालू हो जाए तो उन मरीजों को सुविधाएं मिलेंगी जो एक्सीडेंट व अन्य गंभीर बीमारी के चलते लखनऊ जाते समय ही दम तोड़ देते हैं। तत्कालीन जिले की प्रभारी मंत्री रीता बहुगुणा जोशी ने भी कई बार ट्रॉमा सेंटर शुरू कराने का आश्वासन दिया, मगर वो भी शुरू कराने में असफल रहीं। जिले की करीब 50 लाख से ज्यादा आबादी चार बरस से ट्रॉमा सेंटर शुरू होने की उम्मीद संजोए बैठी है। 2019 में कई बार ट्रॉमा सेंटर चालू होने की कवायद शुरू हुई। भाजपा के सदर विधायक राकेश राठौर ने ट्रॉमा सेंटर चालू कराने को लेकर काफी लिखा पढ़ी की, लेकिन वो रद्दी की टोकरी में डाल दी गई।
हाँ, प्रयास किया भैया, जो कुछ जहाँ जहाँ पे ज़रूरतें थी लिखना पढ़ने की, कहने की, वो सब किया। अब वो नहीं समझ में आया लोगों को, नहीं आवश्यकता लगी होगी ट्रामा सेंटर की। हमको जो कहना लिखना कर चुके हैं भैया, बाकी अब करना तो हमारे नेतृत्व का काम है, करेंगे तो वो। विधायक बनते ही 2017 में सबसे पहला काम ट्रामा सेंटर के लिए किया था। वो आश्वासन तो बहुत से मिले, देख लिया जाएगा, आश्वासन बहुत से मिले।
ट्रॉमा सेंटर को चालू करने के लिए कभी पद सृजन की बात सामने आई तो कहीं स्टाफ तैनाती की बातें सुर्खियों में रहीं, लेकिन ये सब केवल हवा हवाई साबित हुई। अफसर भी शासन पर लेट लतीफी का ठीकरा फोड़कर बचते रहे। अभी हाल ही में योगी सरकार ने आदर्श तहसील महोली का वर्चुअल लोकार्पण कर यहां की जनता को सौगात दे दी है। नई आदर्श तहसील महोली के लोकार्पण के साथ ही एक बारगी फिर से ट्रॉमा सेंटर चालू कराने की मांग तेज हो गई है। ट्रॉमा सेंटर चालू कराने को लेकर eye india ने सपा के पूर्व विधायक राधेश्याम जायसवाल से बात की तो वो अखिलेश सरकार के विकास कार्यों को गिनाने लगे और ये दावा भी करने लगे कि वर्ष 2022 में जब हमारी सरकार आएगी तब हम ही उसे चालू करवाएंगे।
राष्ट्रीय अध्यक्ष अखिलेश यादव जी जब हमारे मुख्यमंत्री थे तो हमारी मांग पर उन्होंने कन्या डिग्री कॉलेज, पुल, डिवाइडर और ट्रामा सेंटर, इनका पैसा भी रिलीज किया गया था, जो बनके तैयार है। अपेक्षा की जा रही है, कई बार हम मिल चुके हैं, जिला अधिकारी को लिखित में भी दिया है कि इनको चालू कराया जाए। ये द्वेष भावना से ये सरकार, गूंगी बहरी सरकार, ये नहीं चाहती है कि जनता का हित हो। हम मांग करते हैं कि ट्रामा सेंटर और ये डिग्री कॉलेज ये तत्काल चालू किया जाए। ये मंजूर किया हुआ और ये सब कुछ किया हुआ तो माननीय अखिलेश यादव का है। इस सरकार का काम है, जो दूसरे का काम है उसका फीता काटते हैं ये। कोई उन्होंने नया काम किए नहीं। जितना काम हुआ है माननीय अखिलेश यादव जी की वजह से हुआ है। माननीय राष्ट्रीय अध्यक्ष जी जो हमारे हैं उन्होंने किया है। अब हम प्रयासरत हैं, नहीं तो जब सरकार बनेगी तब तो चालू ही होगा हमारा। और 2022 में हम पूर्ण बहुमत से आ रहे हैं।
जिस तरह सांसद और विधायक आदर्श तहसील महोली का लोकार्पण करने का हर संभव प्रयास करते रहे, मगर नाकाम रहे, उसी तरह ट्रॉमा सेंटर चालू कराने का सदर विधायक राकेश राठौर का प्रयास भी सार्थक नहीं हो सका। सीतापुरवासी नए साल में ट्रॉमा सेंटर की सौगात मिलने की टकटकी लगाए बैठे हैं। योगी जी प्लीज कृपा बरसाइए, ट्रॉमा सेंटर चालू करवाइए। सीतापुर से आई इंडिया के लिए जयंत श्रीवास्तव और बबलू सिंह चौहान के साथ कैमरामैन समीर अख्तर की रिपोर्ट। खबर आपकी, नजर हमारी, देखते रहिए आई इंडिया।